नमस्कार, Lead India News में आपका स्वागत है। Rahul Gandhi इन दिनों न्याय यात्रा लेकर असम में हैं। असम में इस वक्त Himnta Biswa शर्मा, जो कि मुख्यमंत्री हैं असम के, इन दोनों के बीच घनघोर बयानबाजी चल रही है। एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं। Rahul Gandhi ने Himnta Biswa शर्मा को सबसे भ्रष्ट मुख्यमंत्री बताया, जबकि Himnta Biswa शर्मा का कहना है कांग्रेस पार्टी के मुखिया परिवार जो हैं वो सबसे बड़े भ्रष्ट लोग हैं। तो इस तरह दोनों में आपस में बयानबाजी चल रही है। अभी आपको पता भी होगा, जब 22 तारीख को इधर राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा था तो उधर Rahul Gandhi असमिया समाज के प्रतिष्ठित वैष्णव संत श्रीमंत शंकर देव के मंदिर जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उन्हें रोक दिया गया। इसके बाद नाराज होकर Rahul Gandhi धरने पर बैठ गए और बैरिकेटिंग तोड़ने और उपद्रव फैलाने के मामले में Himnta Biswa शर्मा ने Rahul Gandhi पर एफआईआर के आदेश दे दिए। तो इस तरह इनकी दुश्मनी जो अब चल रही है ये बहुत विजिबल है। लेकिन इस दुश्मनी के पीछे क्या है? एक समय Himnta Biswa शर्मा कांग्रेस में ही थे और वो कांग्रेस में करीबन 12 साल तक किसी न किसी पद पर मंत्री रहे। 2001 में उन्होंने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की थी और यहाँ तक कि 2015 में असम में उन्हें विधानसभा चुनाव की पूरी जिम्मेदारी सौंपी गई थी और उन्होंने वहाँ इतना अच्छा काम किया था कि 126 में से 76 सीटें कांग्रेस के पास थी। उस वक्त Himnta Biswa शर्मा Rahul Gandhi के काफ़ी करीबी माने जाते थे, लेकिन धीरे-धीरे बैर बढ़ने लगा और तरुण गोगोई जो उस वक्त मुख्यमंत्री थे उन्हें ज़्यादा तरजीह मिलने लगी। असम विधानसभा चुनाव में अपार सफलता के बाद Himnta Biswa शर्मा को उम्मीद थी कि उन्हें मुख्यमंत्री पद दिया जाएगा और उनकी कद्र बढ़ेगी। इस सिलसिले में उन्होंने कई बार दिल्ली की यात्रा की, सोनिया गांधी, Rahul Gandhi से वो मिले, लेकिन इसी वक्त उनकी कड़वाहट बढ़ी। कड़वाहट इतनी बढ़ गई कि सितंबर 2016 में उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी और बीजेपी ज्वाइन कर ली और उसके बाद उन्होंने Rahul Gandhi पर तीखी टिप्पणियां की। उन्होंने कहा कि Rahul Gandhi सीरियस नेता नहीं है, मीटिंग के वक्त कभी वो दूसरे कमरे में चले जाते हैं, कभी वो जॉगिंग पर चले जाते हैं और कभी अपने डॉगी से खेलने लग जाते हैं। असल में यही वो घटना थी जिससे Himnta Biswa शर्मा सबसे ज़्यादा आहत हुए थे और इसके तुरंत बाद ही उन्होंने कांग्रेस को छोड़ दिया था। उस वक्त वो Rahul Gandhi से मिलने उनके आवास पहुंचे थे और Rahul Gandhi अपने डॉगी के साथ खेलने में व्यस्त थे। इसके बाद से ही इन दोनों की दुश्मनी जग जाहिर है। फिलहाल यात्रा असम में है तो Himnta Biswa शर्मा अपने हिसाब से एक्शन ले रहे हैं और Rahul Gandhi अपने हिसाब से चल रहे हैं।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को Subscribe करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।